हेलो गाइस वेलकम बेक और यूटूब चैनल एक्जॉड होप यू क्रेटिंग संथिंग निव एवरी देग तो आज जैसे कि आप लोग सबको पता है कि मैंने एक नया प्लेलिश स्टार्ट का रहा है यूआ यूएक्स डिजाइनिंग के ऊपर और इसमें आपको हम जीरो ट सब्सक्राइब करेंगे हाँ तो गेट स्टार्टेड विट यूए एंड यूएक्स डिजाइन इसमें टोटल सिक्स्टेप है और इस स्टेप को जानने के बाद आपको पता चल जाए कि आपका करियर यूए यूएक्स के उपर है या नहीं है सो लेट्स स्टार्ट तो पहल अपके साथ आगे कर सकते हैं या नहीं कर सकते हैं यह आप से पी एक सौक के लिए हूआ है और जाते हो या नहीं चाहते हो खिक है फिस स्टेपन है हमारा टेक एक कोर्स तो लर्न गाइट domains औन प्रिंसिपल यह भी कापी की कूँछ सा अइप कहनी को फॉलो करती है कौन सी principal को फॉलो करती है ये बहुत जानना बहुत इंपोरेंट है आगे आने वाले वीडियो में मैं cover करूंगा ये सत्थीज फिर भी एक course लेना बहुत important है कोई भी आप course आरा की course कर सकते हो विडियो में के course कर सकते हो मैं description में लिंक डाल दूबा आप go through कर सकते हो उसके साथ let's move to the next step step number three learn any tool कोई भी एक टूल कुछ सीखो और इसमें master बन जो यह बहुत ज़रूरी है क्योंकि सारी जो टूल आते हैं UI UX designing के लिए वह basically सारा simple रहता है same to same कहीं आपको कोई डिफेंट टूल बस थोड़ा मारा different होती है उसकी कोई दिक्कत नहीं है बट कोई भी एक टूल ले लो जैसे figma ले लो फ्रेमर ले लो और xd ले लो sketch ले लो तुछ भी ले लो कोई एक टूल पकरो और उसमें master बन जाओ उसके बाद उसके साथ काम करो काम करो काम करो उसके बाद आप अगर दूसरे टूल पर मुव करना चाहते हो तो बहुत easy होगा आपके लिए let's move to the step number four step number four है हमारा सबसे important step practice आप कितनी भी थेवरी पर लो कितने बारे में भी जान लो डिजाइनिंग के बारे में लेकिन जब तक आप practice नहीं करोगे यूआ यूएक्स के बारे में आप नहीं सिख सकते हैं यह सेम एक graphic design की तरह है आप graphic एक देख सकते हो लेकिन जब उसको बनाओगे तब आपको पता चलेगा कि उसमें क्या क्या दिक्कत आती है या उसको आप क्या नाय टच दे सकते हो यह सब चीज के लिए आपको practice करना ब enhance पर कर सकते हो और stack पर कर सकते हो बहुत सारे platform है जहां आप कुछ लोगों को follow करके आपको पता चल सकता है आप उनकी design copy कर सकते हो पहले copy करना सिखो आप design copy करोगे उसके बाद आपको मैं आगी बताओंगा क्या क्या कर सकते हो आपको कोई भी design मतलब कोई भी community को एक join करना मैं भी कितनी community हो सकता है जो आप join करों वहां से आपको काफी सारे ideas और काफी साफी problem solving की ideas मिलेंगे और बातचीत कर सकते हो आपे so yeah काफी important step है चलो तो next move करते हम step number last step हमारा है sixth step और step में आपको बाते जाननी है मतलब research करना है कि corporate world क्या चाहती है इसमें आपको सीखना है learn what corporate world need corporate world क्या चाहती है एक user UI UX designer से यह काफी important है like आपको अगर पता होगा कि corporate world क्या चाहती है अब जब interview के लिए जाओगो तो आप easily define कर सकते हो उनको कि हा मुझे यह यह आता है मैंने यह बनाया है ऐसे मैंने problem solve करी है यह problem solve करी है बस corporate world को जो चाहिए आपको पहरे से पता है आ आपने research कर रखा है so yeah यह बहुत important step है कि corporate world के बारे में जानना बहुत important है कि corporate world क्या चाहती है ठीक है तो I hope आपको यह वीडियो बहुत पसंद आया होगा अगर पसंद आया तो please like करो subscribe करो subscribe करो जितना subscribe करोगे उतना channel आगे बनेगा और लोगो को पता चलेगा इस course के बारे म and thank you for your support आप हमें Instagram WhatsApp और Discord सब जगा follow कर सकते हो मैं Link description में डाल दूँगा WhatsApp पे आप हमें मैसेज करके भी कुछ भी अपना design दिखा सकते हो हम आपको बताएंगे और Discord पे भी आप हम से बात कर सकते हो क्यों से चीज़ सही होगी you know वो इसके थुरू हम बात कर सकते हैं मैं उसका भी लिंक डाल दूँगा आप वहां पी जोइन कर सकते हो हमें सो यह आज के लिए बस इतना ही टेक क्या बाई पीस एन स्टेक्रेटिव